कि किसी भी नंबर को रोमन नंबर में बीज़्ाब लिखा जाता है कि अब देखिए कुछ एक टर्मिनॉलिजी आपने याद रखनी है जैसे मैंने बेनन लिखा तो इस वन को कैसे लिखेंगे यह 1 है इस वन ओन को इस तरह से सब लिखा जाता है इस 5 100 को लिखते हैं C से और इसी तरह अगर हम 500 को लिखें तो नोट कर लेजिए D से और 1000 को हम M से जो वो लिखते हैं 1000 को किस से है यहां तक लेरे सारी चीजें हिंदू अर्बिक में हैं और यह आपके पास रॉमन में यहां तक किसी को कोई दिक्कत सारी चीजें क्लेर हैं कि बोलो कुली से अब देखिए मैंने वन लिखा तो बन को सिंपलолоIX इस तरह से लिखते हैं जैसे यह वं लिख दिया अब देखिए इस रॉमन number में जब हमने 2 लिखना है जब हमने क्या करना है 2 लिखना है तो हमने क्या किया इस 1 में एक और 1 add कर दिया तो आपका 2 बन लिया इसी तरह से 3 लिखना है तो 3 आपका ऐसे लिखा जाता है मतलब 1 प्लस 1 प्लस 1 अब देखिए 5 को लिखा जाता है इस तरह से यह आ गया आपके पास 5 तो 5 से आपने ये पीछे की तरफ जब आपने 1 लगा दिया मतलब आपने क्या किया 5 से 1 माइनिस कर दिया तो आपका हो गया 4 यहां तक समझ आया 1 2 3 4 और 5 कैसे लिखे गए अब इसमें क्या किया एक एड कर दिया 5 में एक एड कर दिया मतलब दूसरी तरफ लगाएंगे तो एक एड कर दिया तो हमारा 6 हो गया 5 में 2 एड कर दिये तो 7 हो गया 5 में 3 एड कर दिये तो हमारा 8 आ गया अब दिखिये 9 लिखना है तो 10 को मैंने वुला इस तरह से लिखा जाता है तो 10 को इस तरह से लिखा जाता है तो एक माइनिस कर दिजिए और 9 इस तरह से लिखा जाएगा चेंजिस कहां पे हुए आपके चेंजिस हुए फोर और फाइव में एट और नाइन में यहां तक चीजें समझ आई सभी को कि कैसे बनते हैं यह अब जैसे मालो 11 लिखना है तो इसमें एड कर दीजिए 11 हो गया 10 में 2 एड कर दीजिए 12 हो गया इसी तरह से 13 हो गया फिर हम क्या करेंगे 10 में 4 एड कर दीजिए 10 में 5 एड कर दीजिए 6 7 8 9 और जब हमने 20 लिखना है तो क्या करेंगे हम बोलो जल्दी से 10 plus 10 मतलब क्या आजाएगा X और X X और X आजाएगा तो हमारा हो जाएगा 20 इस तरह से फिर देखिए 30 लिखना है तो इस तरह से triple X 30 हो गया अब मैंने आपको क्या बताया था कि 50 को किस से लिखा जाता है L से लिखा जाता है जब हम 40 लिखेंगे तो क्या कर देंगे L मैंसे 10 माइनिस कर देंगे यहां तक समझाया सभी को 60 लिखेंगे तो इस 50 में 10 एड़ कर दीजिए तो हो गया आपका 60 इस 60 में अगर 70 लिखना है तो इस L में आपको कितने एड़ कर देंगे 2 X जब आड़ कर दीजिए यह आगया आपका 70 80 लिखना है तो L में रिपल X एड़ कर दीजिए फिर आती यह बात 90 तो 100 मैंने क्या बुला 100 को कैसे लिखा जाता है C से बोलो जल्दी से फट फट बोलो 100 को हम C से लिखते है तो 90 लिखना है तो 100 से 10 माइनिस कर दो यह आगया आपका 90 110 लिखना है तो हम क्या करेंगे इस तरह से C X C X X 120 हो गया समझ आ रहा है सभी को अब दिखिए हमने लिखना है 200 तो 100 आपका हो गया C और 200 लिखेंगे तो इसमें 100 एड़ कर दीजिए तो double C आपका क्या आ जाएगा 200 इसी तरह से 300 लिखना है तो triple C इसी तरह से 400 लिखना है तो हमें क्या पता है 500 को हम किस से लिखते है D से तो इसमें से हम 100 माइनिस कर देंगे C D आपका हो गया कितना 400 तो जल्दी से बताइए 600 को कैसे लिखेंगे हम क्या आ जाएगा DC Yes 500 आ गया D और 100 और कर देजिए तो आ जाएगा DC 600 के बाद 700 कैसे हो जाएगा D DC DC DCC अब 900 को लिखना है तो 900 को कैसे लिखेंगे बोलो 1000 को जब हम M से लिखते है 900 क्या हो जाएगा CM लेरे सभी को Yes or No Yes sir तो यह छोटा सा हमारा करम थी Roman number से related जिसको कि हम लिखने का तरीका अब देखिए आप जब वो 501 लिख रहे है मान लेजी एक मिनिट के लिए तो आपने क्या लिखना है D आखा हो जाएगा 500 और इसमें एक एड कर दीजिए 501 हो गया 502 लिखना है तो इसमें 2 एड कर दीजिए तो इस तरह से आप कुछ भी जो लिख सकते है बट कब लिखेंगे प्रेक्टिस करेंगे तब जैसे 51 लिखना है आपने मान लो तो 51 कैसे लिखेंगे 50 को हम किस से लिखते है L और एक यह हो गया L I आपका 51 हो गया समझ आया सभी को Yes or No? Yes sir 101 लिखना है मान लो तो 101 101 को कैसे लिखेंगे जल्दी से लिखो C I C और I इसी तरह से 130 लिखना है तो C X X और X समझ आया Yes or No? Yes sir बहुत सिंपल है जब आप प्रेक्टिस करेंगे तो और चीजें जब अच्छे से आपकी जब वो क्लेर हो जाएगी तो इन चीजों को आपने अच्छे से जब वो रिवाइस करना है और प्ष्ण जब वो इनके ऊपर सॉल्ट करते हैं और रही बात कल के सेशन की तो कल जो चीजें हम पढ़ेंगे विच इस दा मोस्ट इंपॉर्टेंट फिंग्स कल हम सीखेंगे की योनिट डिजिट जब वो कैसे निकालते हैं इकाई का अंग यहां से एक प्ष्ण जो वो बहुत इंपॉर्डेंट पूछा जाता है और सेकंड चीज पढ़ेंगे मोस्ट इंपॉर्डेंट इंपॉर्डेंट विच इस डिविजिबिल्टी रूल याद रखना है सभी ने डिविजिबिल्टी रूल हम जाबो कल पढ़ने वाले है तो कल हम एक से लेकर दस तक किन नंबरों से किस तरह से डिविजिबिल्टी को चेक पिरना है एक हम इसको पढ़ेंगे एक पढ़ेंगे हम यूनिट इजिट जाबो कैसे निकालते हैं और तीसरा जो हमरे पास चीज आती है विचिस रिलेटीड टू एडिक्टिव इनवर्स और मल्टिप्लिकेटिव इनवर्स योज्य प्रतिलोंग जो और उसके वारे में जो हम कल की क्लास में जो डिसकस करेंगे लेकिन उससे पहले आज जो पड़ा है उनके आप कॉंसेप्ट के ट्रेकी नोट्स जो बनाएंगे और साथ में प्रैक्टिस क्वेश्चन जो देखने है प्रिवियस यह जो भी आप जिस भी एक्साम की त्यारी कर रहे हैं उनसे रिलेटीड नंबर सिस्टम से जितने भी क्वेश्चन पूछे गए है उनको जो वो सॉल्व करना है सुभी ने बैठी ठीक है ले रहे हैं इतना है यह सर नो बाकि जब हमारा यह कंप्लीट हो जाएगा चैप्टर तो मैं आपको भी एक सेशन करवाऊंगा जो की प्रैक्टिस का रहेगा जिसमें हमारे पास टॉप थर्टी क्वेश्चन जो रहेंगे विच इस आलसो रिलेटीड इस नंबर सिस्टम को अच्छे से जब वो समझेंगे और जब आप क्वेश्चन भी ट्रैकल कर लेंगे तो आपको और अच्छे से चीजें जब वो फ्लेर हो जाएगी तो आई वोग आप सभी कल जब जितना हमने पीछे किया है तो उन सभी चीजों को अच्छे से और बेसिक जो टर्मिनालिजी है इंटीजर हो गया या फिर आपको सोचना ना पढ़े कभी कि परिमे संख्या क्या होती है और परिमे संख्याएं क्या होती है या फिर आपके पास जो प्राइम नंबर है उनको कैसे डिफाइन करना है कंपोजिट नंबर ए बार प्रेश्चन पूश लेता है smallest composite number तो वहां पे गलती से बच्चे गलत अंसर लगा देते हैं एक आपने वह गलती नहीं करनी है कि smallest composite इसके इलाबा प्राइम नंबर से बहुत क्वेश्चन आते हैं बेसिक लेवल पे अगर आप प्राइम नंबर अच्छे से पढ़ जाते हैं तो वहां से भी क्वेश्चन फस्ता है उसको भी आपने अच्छे से रिवाइस करना है जितनी चीजें अभी तक पड़ी हैं उनको रिवाइस करिए और कल के लिए मैंने टॉपिक बता दिया यूनिट डिविजिविल्टी और एडिटिव इंवर्स और मुल्टिप्लिकेटिव इंवर्स क्लास किसी ने में इस नहीं करनी है दोबारा मैं चीज चीजें अच्छे से समझ लीजिए क्योंकि रिकॉर्डिंग अलग चीज होती है और लाइब चाब अलग चीज होती है जरने सभी को करेंगे जो भी चीजे रहेगी एंक्यू सो मच और रिवीजन करना है सभी ने